जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल aal mix gyan sagar में स्वागत है। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, आपके घर परिवार में हमेशा खुशी मंगल बनी रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी जानकारी बताने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोगों ने इसके बारे में कमेंट किया था और मुझे व्हाट्सएप में भी इसके बारे में बहुत पूछा गया था। इसलिए मैं आज आप लोग को इस वीडियो में वह गुप्त मंत्र और गुप्त विधि नियम बताता हूँ, क्योंकि यह विधि और यह मंत्र ही खुद में प्रभावशाली है। यह मंत्र का प्रभाव कई जगह में यहाँ प्रयोग आता है। तो आज की जानकारी है क्या चीज़ दोस्तों, आज की जानकारी नज़र बांधने का है। नज़र बंधन है क्या चीज़? यह एक भ्रम जाल उत्पन्न करता है। ऐसा देवी देवता या फिर मसान का सिद्धि करके इस प्रयोग को किया जाता है, लेकिन मंत्र से भी यह नज़र बंद हो जाता है। जैसे कई जादूगर लोग इसका नज़रबंदी का खेल दिखाते हैं। कई जगह नज़रबंदी में तंत्र क्षेत्र में इसके आप लोगों ने कई जगह सुना भी होगा कि तांत्रिक लोग इसमें गड़ाधन जो है निकालने जाते हैं, उस समय कार्य करते हैं, उस समय भी नज़र बंद कर दिया जाता है ताकि आ जो कार्य कर रहे हैं उनको कोई ना देखे। कोई सिद्धि प्रक्रिया करने जाते हैं तो भी नज़रबंदी का प्रयोग कर लेते हैं ताकि वह कार्य करते हैं उनको कोई ना देखे। बहुत सारी यह मंत्र विधि है जो प्राचीन लोग हैं, पहले के लोग हैं, वो लोग इसके बारे में जानकारी नहीं देते हैं। तो वह जानकारी आप लोग को मैं बताने जा रहा हूँ ताकि आप इनको जान सको और उनको किस तरीक़ा से और किस विधि नियम है, वह मंत्र कौन सा है, इसके बारे में आप जान सको, समझ सको। बाकी इनको करना या ना करना आपके स्वयं के निर्णय में है। मैं इनको आप लोग को जानकारी दे रहा हूँ और बता रहा हूँ। दोस्तों, यह जो है मंत्र है, यह खुद बहुत प्रभावशाली है। इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए किसी भी अमावस्या या फिर शनि अमावस्या या फिर पंचक काल में, जिसमें पंचक लगा होता है, उस समय इस मंत्र को सिद्ध करते हैं। यह मंत्र जो है काल भैरव का खतरनाक मंत्र है और यह बहुत उग्र और तुरंत प्रभाव दिखाने वाला है। आज मैं जो आपको विधि नियम बता रहा हूँ, यह तामसिक विधि से है या सात्विक विधि से नहीं है। यदि सात्विक विधि करते हैं तो उतना असरकारी नहीं होता है, यह तामसिक में अधिक चलता है। तो मैं आप लोग को वह बता देता हूँ। यह जो है नज़र बांधने के लिए उसको कैसे करना है ध्यान से सुनिए, और आप इस यह जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करती चलिएगा। दोस्तों, नज़र बांधने के लिए आपको सबसे पहले इस मंत्र को सिद्ध करना पड़ेगा। सिद्ध करने के लिए यह काल भैरव का मंत्र है, इसलिए यदि भैरव का मंदिर हो तो वहाँ पे आप इसे सिद्ध कर सकते हैं, या फिर शमशान घाट है वहाँ इसको भैरव का तस्वीर या फिर उसका मूर्ति खरीद कर लाते हैं वह रख करके इसको वहाँ पर जा कर के पूजन प्रार्थना करने के बाद में सिद्ध कर सकते हैं, या फिर एकांत रूम या निर्जन स्थान में इसको सिद्ध कर सकते हैं। इसमें सिद्ध करते समय में आपको नारियल, होम धूप, अगरबत्ती, बंगला पान, लौंग इलायची, पांच प्रकार की मिठाई और शराब, सिंदूर यह आवश्यक है। यह सारे सामग्री लेने के आपको ज़रूरत पड़ेगा। अब इनको जिस दिन सिद्ध करना है उस दिन पहले ही किसी भैरव मंदिर से आप जो है प्रार्थना कर लेंगे, उसे निवेदन कर लेंगे। साथ ही कुल देवी देवता, इष्ट देवी देवता और ग्राम के देवी देवता को भी आपको प्रणाम करना है, उनसे आशीर्वाद लेना है। उसके बाद में आप निर्जन स्थान में जाएं या फिर एकांत रूम में, आपकी सेवा कोई ना जाए। यह जो है साधना ग्रहण काल में एक ही दिन में यह सिद्ध हो जाता है और अन्य दिन में करेंगे तो आपको यह ग्यारह दिन अथवा इक्कीस दिन का समय लग सकता है। दोस्तों, नज़र बांधना कोई हर किसी का बस की बात नहीं होता है, इसलिए इसको अधिक अभ्यास की आवश्यकता पड़ता है। तो जब भी आप साधना करेंगे उस समय काले कलर का कपड़ा बिछा लें आसन में और काले कलर का कपड़ा धारण कर लें और भैरव बाबा का मूर्ति या फिर तस्वीर सामने रख दें। उसके बाद में सबसे पहले पानी वहाँ पे छिड़क देना है आपको। उसके बाद में अगरबत्ती जलाना है, अगरबत्ती जलाकर बगल में रख देना है उसको स्टैंड में। उसके बाद पानी से चौका लगाएं और चौमुखा दीपक जलाएं। ध्यान रहे, जो दीपक जलाएंगे वो आटे का होगा या फिर मिट्टी का। दीपक जला लेंगे, बंगला पान रख देंगे, लौंग इलायची, पांच प्रकार की मिठाई और वहाँ पे सिंदूर छिड़क दीजिए। उनके बाद में आप होम धूप दे दीजिए। और यह जब प्रक्रिया करते हैं या प्रक्रिया कर रहे हैं उस समय आपके शरीर में रक्षा मंत्र, सुरक्षा घेरा जरूर होना चाहिए और सुयोग्य किसी गुरु से परामर्श लेने पर भी यह साधना को करना चाहिए, यदि शमशान घाट में या फिर निर्जन स्थान में करते हैं तो। यह सारा प्रक्रिया होने के बाद में आप होम धूप देने के बाद में आपको ये मंत्र जाप आरंभ करना है। यदि आप माला से करते हैं तो रुद्राक्ष की माला या फिर काला हकीक के माला से इसको ग्यारह माला इनको पूर्ण करना होता है। इनको यदि एक ही दिन में है तो ग्यारह सौ एक ही दिन ग्रहण काल में आपको जब तक ग्रहण काल लगा है तब तक के ग्यारह सौ आपको पूरा करना है। यदि अन्य दिन में करते हैं तो ग्यारह दिन या इक्कीस दिन है तो उनके हिसाब से ग्यारह सौ माला को आप डिवाइड कर लीजिएगा, उसको भाग कर लीजिए उनके हिसाब से कि जैसे सुबह पाँच माला, शाम को छः माला, तो इस तरह ग्यारह माला हो जाएगा। इसको अधिक जितना ज़्यादा पावर जाप किया जाता है उतना पावरफुल होता है। जब पूजा कर रहे हो, मंत्र जाप पूर्ण हो तो आपको एक नींबू का वहाँ पे बलि दे देना है, उसको काटना नहीं है, बस वहाँ अर्पित कर देना है और शराब की धार देते हुए तीन बार और मंत्र बोल देना है और उसके बाद में यहाँ जो है मंत्र सिद्ध हो जाता है। सिद्ध होने के बाद में जितना भी सामग्री है वह सामग्री को जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। निर्जन स्थान है तो वहीं पे छोड़ देना चाहिए। और जिस स्थान में आप पूजा कर रहे हो, यदि ग्यारह दिन का परिक्रमा है तो आपको रोज़ वहीं पे जा जा करके इसको सिद्ध करना है। सामग्री को हर रोज़ प्रवाह नहीं करना है, एक दिन से आरंभ करना है और ग्यारहवें दिन जाके पूरा सामग्री को शांति पूरा कर्म करने के बाद में उसको जल में प्रवाहित कर देना है। अब इनको प्रयोग कैसे करना है? जब भी इनका प्रयोग करना होता है तो इसका दो तीन विधि हैं। एक, जिस समय वहाँ पे जो होम धूप दे रहे हैं राख है, वहाँ पे वो जल जाता है, भभूत बन जाता है। भभूत बनने के बाद में लास्ट है उनको ले आना है और उन्हीं भभूत को आपको तीन बार मंत्र पढ़ के जहाँ पे नज़रबंदी करना होता है वहाँ पे फूंक मारा जा, फूंक मार दिया जाता है। कहा जाता है यही वो छोटा सा प्रक्रिया जिससे नज़र बन जाता है। दूसरा, इनको शमशान घाट की राख है उनको ला करके भी इस मंत्र से अभिमंत्रित करके तीन बार या फिर सात बार अभिमंत्रित करके फूंक मार देने से नज़रबंदी हो जाता है। एक बात और कहा जाता है कि यदि कुंवारे लड़का या लड़की का हड्डी, उनका हड्डी को प्राप्त कर लेते हैं, इसको विधिवत ला करके उसके बाद में वहाँ से घेरा लगा देते हैं, तो उन घेरा के अंदर में जो भी कार्य आप करेंगे वो दूसरे को दिखाई नहीं देता है। अक्सर ऐसे करते हुए जादूगरों को आपने देखा होगा कि घेरा लगाते हैं तो कुंवारी हड्डी और कुंवारा लड़का या लड़की का हड्डी है उनके माध्यम से किया जाता है। यह विधि आपको बताया नहीं जा रहा है, अगर सही रहे तो आगे इसके बारे में भी जानकारी बताया जाएगा कि किस तरह से कुंवारा हड्डी को कैसे कैसे करते हैं, क्योंकि यह बहुत गुप्त तरीका है और इसको थोड़ा ख़तरनाक है, इसलिए इसको यूट्यूब में बताना सही नहीं होगा। लेकिन इसके बारे में जानकारी ज़रूर दूंगा कि किस तरह कैसे करते हैं, ताकि उन सभी विधि को आपको जानकारी हो, आप जान सकें। तो यह जो है काल भैरव का, यह इसमें सात्विक पूजा भी करते हैं, करते हैं तो भी आपको श्राप का आवश्यकता जरूर पड़ेगा। दोस्तों, यह वह गुप्त विधि है। अब जान लेते हैं इसका मंत्र। मंत्र इस प्रकार है। काल भैरव काली के बेटा, नजर बांधत फिरे अकेला, काशी के कोतवाल हुकुम कर महाकाल, चलत के पांव बांध, बैठत के माड़ी बांध, मारत के हाथ बांध, बोलत के मुख बांध, नजरिया के नजर बांध, तिरिया के चाल बांध, जानकार के विद्या बांध, देवी बांध, देवता बांध, गांव के सकल वासी बांध, दृष्टिवान के दृष्टि बांध, सब मनुष्य के आंख बांध, तेरा बांधे ना बंधे तो कालका माँ माँ के सेज धर, धोबी के कुंड पानी के मरघट के मांस के सेवन कर, दुहाई महाकाल के सबके नज़र बंधन कर। इसी तरह यह मंत्र है, इसी मंत्र का आपको प्रयोग करना है। अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बेल के उसको प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। मेरे इस चैनल में gramin mantra और साधना के बारे में आपको अवगत कराया जाता है, उनके जानकारी दिया जाता है। अब तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।